हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं रूपाली और आपका स्वागत है हमारे चैनल Cook and Fry में। तो कल है रक्षाबंधन और अगर आपने अभी तक कोई भी मिठाई नहीं बनाई है तो आप ये besan barfi बना के ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही जल्दी बन जाएगी और हमारी रेसिपी के टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो करके आप बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली besan barfi बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ लिया है एक कप बेसन, एक कप हमने यहाँ ली है चीनी, एक चौथाई कप प्लस एक टेबल स्पून देसी घी, एक चौथाई कप बारीक वाली सूजी, थोड़ा सा पिस्ता गार्निशिंग के लिए, एक चौथाई छोटी चम्मच इलायची का पाउडर और थोड़ा सा बादाम और काजू बारीक कटा हुआ गार्निशिंग के लिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं besan ki barfi. इसके लिए हमने सबसे पहले कढ़ाई में ले लिया है घी। वैसे इस रेसिपी में आधा कप घी लगता है, लेकिन मैं थोड़ा सा कम यूज़ कर रही हूँ। और इसके अंदर हमने ऐड कर दिया है बेसन और बारीक वाली सूजी। एक चीज़ का ध्यान रखें, यहाँ पे हमें बारीक सूजी ही यूज़ करनी है। अगर आपके पास बारीक वाली नहीं है तो आप ग्राइंडर में जो नॉर्मल सूजी आती है उसको थोड़ा सा ग्राइंड करके बिल्कुल बारीक कर लीजिए। और अब हमको मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको भूनना है बहुत ही अच्छे से, अच्छी सी खुशबू आने तक और गोल्डन ब्राउन होने तक। तो इस तरह से आप इसको भूनते रहें। जैसा कि मैंने पहले बताया, मैंने यहाँ पे घी कम यूज़ किया है, आप चाहें तो थोड़ा घी का क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं। तो ये देखिए अच्छे से भुनना शुरू हो गया है। लगभग इसको भूनते हुए मुझे तीन से चार मिनट हो चुके हैं और इसमें काफ़ी अच्छी सी खुशबू आनी शुरू हो गई है। तो आप देख सकते हैं घी जो है हल्का सा रिलीज़ होना स्टार्ट हो चुका है। मिक्सचर हमारा जो है इकट्ठा होना शुरू हो गया है। अभी इसको हमें और भूनना है। तो बेसन की कोई भी मिठाई बनाते समय, इंक्लूडिंग besan ki barfi भी, आ, हमें बेसन को बहुत अच्छे से भूनना होता है। अगर बेसन अच्छे से नहीं भुना होगा तो बेसन की जो भी मिठाई आप बनाएंगे वो गले में चिपकेगी। तो बेसन जब तक हमारा भुन रहा है तब तक हम तैयार कर लेते हैं चाशनी। इसके लिए मैंने एक पैन में ले ली है चीनी और इसी के साथ मैं ऐड कर दूंगी आधा कप पानी। यहाँ मैंने एक कप चीनी ली है और आधा कप पानी यूज़ कर रही हूँ मैं। और इसको हमने पका लिया है एक तार की चाशनी बनने तक। आप जब अपने दोनों फिंगर्स के बीच में इसको टच करें तो एक तार, एक थ्रेड टाइप का बनना चाहिए। अब मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है इलायची का पाउडर। तो हमारी जो चाशनी है वो ऑलमोस्ट रेडी है। इसको एक बार आप फ्लेम को ऑफ करने से पहले चेक कर लें कि इसका एक तार बन रहा हो, यानी कि हल्की सी चिपचिपी होगी। और जब आप अपनी दोनों फिंगर्स के बीच में इसको टच करेंगे तो एक तार बंधेगा। तो हमने चाशनी जो है वो बना के रेडी कर ली है और बेसन को जो है हम लगातार चलाते रहे थे जितनी देर चाशनी बनी उतनी देर तक भी। और अब जो है हमारा बेसन गोल्डन ब्राउन दिख रहा है, इसका कलर काफ़ी अच्छा चेंज हो गया है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें। और आप देख सकते हैं ये इसके अंदर थोड़ी सी एयर पॉकेट्स बन रही हैं, यानी कि हमारा जो बेसन है बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है। अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद भी हमें इसको चलाते रहना है क्योंकि कढ़ाई जो है वो हमारी गर्म है। अगर हम फ्लेम ऑफ़ करने के बाद इसको ऐसे ही छोड़ देंगे तो बेसन जो है बॉटम में लग जाएगा। तो अब हमारा जो बेसन का मिक्सचर है वो काफ़ी ठंडा हो चुका है। हमें बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है इसे, बस गुनगुना रहेगा तो भी हमारी जो बर्फ़ी है वो अच्छे से बन जाएगी। तो इसको आप लगातार चलाते रहें। मैं इसको लगातार चला रही थी तो आप देखिए कितना स्मूथ बन के तैयार हुआ है ये। और अब मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी जो हमने चाशनी बनाई थी वो। और अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फ्लेम को आप अब ऑन कर लें जिससे कि हम इसको पका के और थोड़ा गाढ़ा कर सकें। तो अब आप इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके थोड़ी सी और देर पका लें। तो फ्लेम मैंने ऑन कर दी थी और उसके बाद अब ये देखिए कितने अच्छे से मिक्सचर गाढ़ा हो चुका है। घी भी काफ़ी रिलीज़ होना शुरू हो गया है। बस थोड़ा सा हमें इसको और पकाना है। इसको मैं लगातार चलाती रहूँगी जिससे कि ये अच्छे से इवनली सब तरफ से पक जाए और कहीं से भी ये बॉटम में लगे ना। तो ये देखिए मिक्सचर हमारा रेडी है। हमने ले ली है एक ग्रीस की हुई ट्रे। इसमें नीचे मैंने घी से थोड़ा सा चिकना कर रखा है इस ट्रे को और इसके अंदर मैं पोर कर दूंगी जो हमारा बर्फ़ी का मिक्सचर है वो, और इसको अच्छे से ऊपर से लेवल कर दें आप। तो ये बर्फ़ी अभी से बहुत टेस्टी दिख रही है। और अब इसको मैं गार्निश कर दूंगी बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट से। ये स्टेप बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने पिस्ता और काजू ऐड कर दिया है इसके ऊपर और अब मैं थोड़ा सा बारीक कटा हुआ बादाम इसके ऊपर छिड़क दे रही हूँ और हल्का सा इसको टैप कर दें, प्रेस कर दें जिससे कि ये सारे ड्राई फ्रूट्स बर्फ़ी में अच्छे से चिपक जाएं। और अब इसको ठंडा होने के लिए रख दें आप थोड़ी देर रूम टेम्परेचर पे, या फिर आपको आप इसको फ्रिज में भी आधे से एक घंटे के लिए रख सकते हैं। तो मैंने इसको जल्दी ठंडा करने के लिए फ्रिज में रख दिया था और अब मैंने इसको फ्रिज से बाहर निकाल लिया है और इसके मैं पीसेस कट कर ले रही हूँ। बहुत ही आराम से इसके पीसेस कट हो रहे हैं। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बर्फ़ी बनी है। ये देखिए बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली टेस्टी सी besan ki barfi बन के रेडी है और इसको बनाना घर पे बहुत ही आसान है। तो आप भी इस रक्षाबंधन ये बर्फ़ी घर पे बना के ट्राई करें और हमारे साथ अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं हमारी अगली रेसिपी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी कुकिंग।